गुड इवनिंग, नमस्कार। One Dojo के एक्सप्रेस न्यूज़ बुलेटिन में आपका स्वागत है। इस एक्सप्रेस न्यूज़ बुलेटिन में हम आपके लिए लेके आएंगे Combat Sports जगत की सारी खबरें। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कोरोना वायरस से। कोरोना के कारण देश भर में सारे जिम्स और मार्शल आर्ट सेंटर्स सब बंद हैं, कोई भी इवेंट नहीं हो पा रहा है। और इसके साथ साथ खबरें कुछ ये भी आई हैं कि कुछ जिम ओनर्स ने आ, पैसे के अभाव में सुसाइड भी किया है। इसके साथ साथ कोई भी इवेंट हिंदुस्तान में अभी नहीं हो पा रहा है। साथ ही साथ ये भी अभी कंफर्म नहीं है कि हिंदुस्तान में जिम्स कब खुलेंगे। अभी फ़िलहाल में ऑर्डर आया है कि महाराष्ट्र में एक हफ्ते में जिम्स खुलने वाले हैं, बट मैं हरियाणा में हूँ, मैं गुड़गांव में हूँ और यहाँ पे एकदम हमें बिल्कुल नहीं पता है कि जिम्स और मार्शल आर्ट सेंटर्स कब खुलने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। Tokyo Olympics जो कि जुलाई में होने वाले थे, ये स्थगित कर दिए गए हैं इस साल के लिए। अब ये होंगे जुलाई 2021 में। और इस बार ओलंपिक्स काफ़ी स्पेशल होने वाले थे क्योंकि इसमें पांच नए स्पोर्ट्स को इंक्लूड किया गया है, जिसमें कराटे भी है। तो चलिए बात करते हैं Sensei Yashpal Singh Kalsi से, जो कि हमारे एक्सपर्ट पैनल में हैं। साथ ही साथ हमें Sensei यशपाल ये भी बताएंगे कि WKF ने हिंदुस्तान के KAI की, मतलब Karate Association of INdia की मान्यता क्यों रद्द कर दी है, जिसकी वजह से जितने भी कराटे खिलाड़ी हैं उनको बहुत परेशानियां झेलनी पड़ रही हैं। Sensei यशपाल, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत स्वागत है। और जैसे कि आपको पता है कि इस बार पहली बार Tokyo Olympics में कराटे को इंक्लूड किया गया है। इससे काफ़ी खुशी की लहर थी खिलाड़ियों में। और हालांकि जब अभी डिसीजन आया कि वर्ल्ड कराटे फेडरेशन ने Karate Association of INdia की मान्यता रद्द कर दी है, तो इससे काफ़ी निराशा है खिलाड़ियों में। तो इस पर आपकी क्या टिप्पणी है?
धन्यवाद राहुल। और मैं आपको बताना चाहूँगा राहुल कि वर्ल्ड कराटे फेडरेशन जो है, जो कि पूरे वर्ल्ड में स्पोर्ट्स कराटे को मॉनिटर करती है, उसने इंडियन फेडरेशन को, that is KAI, Karate Association of INdia को की मान्यता जो है वो रद्द कर दी गई है, क्योंकि आ, कोई भी उसको स्टेबल ऑर्गेनाइजेशन या हमारे KAI में ही स्टेबिलिटी नहीं है। ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए थी कि हम अपनी कंट्री के अंदर जो भी प्रॉब्लम है उसको सुलझा के, और हम जितने भी ऑफिशियल थे और पद, पदाधिकारी हैं हमारी फेडरेशन में, उनको आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग देनी चाहिए थी, जो वो प्रेजेंट नहीं कर पाए वर्ल्ड कराटे फेडरेशन में। इसलिए वर्ल्ड कराटे फेडरेशन ने यही समझा कि हम Karate Association of INdia की मान्यता रद्द कर दें। अब इससे आपको लगता है कि बहुत ही बुरी छवि इंटरनेशनल कराटे या इंटरनेशनल कम्युनिटी कम्युनिटी या फिर इंटरनेशनल लेवल के इवेंट्स पे पड़ेगी, जैसे कि South Asian Karate Federation, South Asian SAKF या SAF बोलते हैं, South Asian Federation Games, SAF Games, Commonwealth Games या कॉमनवेल्थ कराटे चैम्पियनशिप्स। और अगर आप बात करें और एशियन एशियन फेडरेशन में, जो हमारी कराटे की एशिया की फेडरेशन है, फिर हम बात करते हैं ओलंपिक्स में।
तो हमारा जो Indian Karate की छवि है, ये इसलिए नहीं कि हमारे को India में हम लोग फील कर रहे हैं कि ये ख़राब है, ये पूरे विश्व में बहुत ही ज़्यादा रेपुटेशन ख़राब करने वाली बात है। और ये सारी जो चीज़ है वो हमारे पद पदाधिकारी जितने भी फेडरेशन में हैं, ये उनकी जिम्मेवारी बनती है कि देखा जाए अगर हमारे राहुल, अगर हमारे पास ओलंपिक्स में जो आ, कराटे के जो कुछ अच्छे प्लेयर्स थे, तो वो प्लेयर्स मुझे नहीं लगता इतने क्वालिफाई कर चुके हैं कि वो ओलंपिक्स में रिप्रेजेंट कर पाएंगे। और अभी ओलंपिक के लिए तीन इवेंट्स और रहते हैं वर्ल्ड कराटे फेडरेशन के, और मुझे लगता नहीं कि हमारा India प्लेयर कोई भी किसी लेवल पे अभी आ, उस तैयारी पे है या उस उस मेंटली प्रिपेयर है, क्योंकि फेडरेशन के इतने परेशानियां होने के बावजूद हर एक प्लेयर अपने आप को मेंटली प्रिपेयर कर रहा है, तो वो अगले नेशनल कैसे फाइट करेगा और नेशनल करेंगे तो किस लेवल पे करेंगे, वर्ल्ड फेडरेशन की भूमिका कहाँ रहेगी, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की भूमिका कहाँ है, और ministry of youth affairs and sports वो कहाँ तक साथ देगा। तो ये बहुत बड़ा सवाल है। हमारे को अगर ओलंपिक में जाना है तो हमारा बेस स्ट्रांग होना चाहिए, और हमारा बेस है इंडियन फेडरेशन। तो there is no Indian federation in India. और कराटे की तो आप अभी भूल जाइए ओलंपिक्स में क्या होगा क्या नहीं, आ, मुझे तो शायद कुछ साफ नहीं दिख रहा है।
Thank you Sensei Yashpal, आप हमारे स्टूडियो में आए।
धन्यवाद राहुल, धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए।
आगे बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। दिल्ली हाई कोर्ट के डिसीजन के मुताबिक ministry of sports and youth affairs ने चौवन खेल एसोसिएशंस की मान्यता रद्द कर दी है। अगली खबर है बॉक्सिंग जगत से। बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ India ने अमित पंघाल और विकास किशन यादव को खेल रत्न के लिए नॉमिनेट किया है। साथ ही साथ इनके साथ तीन खिलाड़ी और हैं जिनको अर्जुना अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया है। All India mix martial arts association ने इस महीने अपनी पहली वर्चुअल चैंपियनशिप कराई, जिसमें उन्होंने लाखों रुपए इनाम में बांटे। अगली चैंपियनशिप जुलाई में है। कोरोना के कारण जब कोई भी स्पोर्ट्स इवेंट नहीं हो रहा है, आई थिंक वर्चुअल चैंपियनशिप बहुत बढ़िया जरिया है जिसमें जितने भी मिक्स मार्शल आर्टिस्ट हैं अपना टैलेंट दिखा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं यूएफसी की तरफ। यूएफसी में आ, कल फाइट नाइट है और इसमें जो मेन इवेंट है वो है Dustin Poirier versus Dan Hooker. साथ ही साथ जो को मेन इवेंट है वो है Mike Perry versus Mickey Gall. ये आखिरी इवेंट है यूएफसी का यूएस में। इसके दो हफ्ते बाद अगला यूएफसी फाइट आइलैंड दुबई में होगा, जिसकी बहुत लोग इंतज़ार कर रहे हैं। बहुत ही बढ़िया इवेंट होने वाला है और डा, डाना वाइट जो कि प्रेसिडेंट हैं यूएफसी के, उन्होंने कंफर्म किया है कि ये एक प्राइवेट आइलैंड पे फाइट होगी। हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि कब फाइट आइलैंड पे सारे बाउट्स होंगे।
And I am sure कि ये बहुत ही बढ़िया होने वाला है। अ, अगली खबर है वन चैंपियनशिप से। वन चैंपियनशिप के सीईओ चात्री ने कल अपने ट्वीट में बताया कि वो अगला इवेंट बहुत ही जल्द करा रहे हैं। अ, वन चैंपियनशिप भी कोई इवेंट नहीं करा पाया है कोरोना के चलते। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि अगला इवेंट 31 जुलाई को थाईलैंड में है। तो ये थी स्पोर्ट्स जगत की खबरें One Dojo एक्सप्रेस NEWS के थ्रू। हम अगले हफ्ते आपके सामने फिर हाजिर होंगे और खबरें लेके। Thank you so much.